फरवरी माह के पहले दिन Kumbh rashi वालों की पारिवारिक सदस्यों के साथ कुछ अनबन होने की आशंका रहेगी। आपको धैर्य रखना होगा और उन्हें समय पर ठीक करना होगा। ऑफिस में अच्छा दिन है। कल का दिन सही रहेगा। नौकरी करने वाले जातकों की बात करें तो यदि आप अभी तक अपने कार्य क्षेत्र में नई टेक्नोलॉजी से अपडेट नहीं हुए हैं तो नए समय और स्थिति को देखते हुए अभी तक अपडेट हो जाना चाहिए था। व्यापार करने वाले जातकों की बात करें तो यदि आप अपने व्यापार से संबंधित कोई बड़ी डील करना चाहते हैं तो आप अनुभवी और विशेषज्ञों की सलाह के बाद ही कोई निर्णय लें। युवा जातकों की बात करें तो युवा जातक कल दूसरे जातकों को सलाह दे सकते हैं, जिसके कारण उनकी समस्याओं का अंत भी हो सकता है। इसके बाद में आपके परिवार के लोग आपकी तारीफ करते हुए नजर आएंगे। कल आपके परिवार की किसी महिला के साथ तनाव होने के कारण घर के सभी लोगों का मूड ऑफ हो सकता है, जिसका असर आपके घर के वातावरण पर पड़ेगा। सेहत की बात करें तो सेहत के मामले में आप थोड़ा सा सावधान रहें। स्वास्थ्य ठीक ना होने पर डॉक्टर से संपर्क अवश्य करें। आज के दिन Kumbh rashi के जातक या जातिका कार्य में कोई परिवर्तन नहीं होगा। आपको अपने दैनिक रूटीन के हिसाब से ही काम करना पड़ेगा। परिवार की उपलब्धियों की सराहना करने और सफलता पर खुशी मनाने से घरेलू शांति और सद्भाव कायम रहेगा। आपकी ओर से ईमानदार प्रयासों से वित्तीय स्थिति में काफी सुधार होगा। रोमांटिक दोस्ती को बचाने के लिए आपको अपने आवेगपूर्ण व्यवहार पर नियंत्रण रखने की जरूरत है। सकारात्मक सोच से आप नकारात्मक भावनाओं से आसानी से छुटकारा पा सकेंगे। हर कोई आपका दोस्त बनना चाहता है, लेकिन सुनिश्चित करें कि आप बहुत चयनात्मक हों। आज Kumbh rashi का करियर। Kumbh rashi वाले व्यापारी, कारोबारी और नौकरी पेशा वालों के लिए फरवरी माह का पहला दिन संतुलित रहेगा। आपके नए कारोबार में सफलता मिलने की संभावना बन रही है। आर्थिक दृष्टिकोण से समय शुभ है और निवेशों द्वारा शुभ परिणाम सामने आएंगे। सरकारी अधिकारियों की कृपा से भूमि जायदाद संबंधी विवाद का समाधान भी हो जाएगा। सरकारी नौकरी करने वाले जातक अनैतिक कार्य करने से बचें, अन्यथा मुसीबत में फंस सकते हैं। नौकरी पेशा जातकों को ऑफिस में आपके कार्यों में सफलता मिलेगी और सहकर्मियों का सहयोग बना रहेगा। आज Kumbh rashi का पारिवारिक जीवन। पारिवारिक जीवन की बात करें तो Kumbh rashi वालों के घर में कुछ परेशानी हो सकती है, जिसकी वजह से भागदौड़ करनी पड़ सकती है। किसी गलतफहमी की वजह से पति पत्नी के बीच बहसबाजी हो सकती है। बहुत समय से भाई बंधुओं से चला आ रहा विवाद सुलझ जाएगा।
आज Kumbh rashi का स्वास्थ्य, ज्यादा कामकाज और भागदौड़ की वजह से Kumbh rashi वालों के सिर में आज दर्द हो सकता है। बस अपने सोने के घंटे को बनाए रखें और तनाव दूर करने के लिए सुबह योग व ध्यान करें। आज Kumbh rashi के उपाय, बाधाओं और रोगों से मुक्ति के लिए बुधवार को किन्नरों को हरे वस्त्र दान करें और मंदिर या जरूरतमंद को हरी मूंग का दान करें।